दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लैपलास ट्रांसफॉर्म में लेक्चर नंबर फिफ्थ लेकर आए हैं, effect of division by T. Already हमने मल्टीप्लिकेशन वाला पार्ट बहुत ही सिंपल तरीके से दोस्तों पढ़ लिया है। अब देखो इस वाले पार्ट में आपको एक चीज तो पता है कि Laplace of f of t which is equal to phi s, ये तो आपको पता है दोस्तों। यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, वन बाई टी ले रहे हैं। इसके पहले वाले पार्ट में हम टी से मल्टीप्लाई करते थे, तो यहाँ पे वन बाई टी मतलब हम टी से डिवाइड कर रहे हैं। देखो नीचे टी है ना, मतलब टी से हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। तो इसका आंसर दोस्तों लैपलास में क्या आता है, तो यहाँ पे इंटीग्रेशन हम लेंगे, इंटीग्रेशन अप टू इंफिनिटी तो आपको पता है दोस्तों कहां तक जाना, इंफिनिटी पर। इस बार स्टार्ट कहां से होना चाहिए, डिवीजन है दोस्तों, डिवीजन है मतलब इंटीग्रेशन का लिमिट कहां से स्टार्ट होगा, एस से, जीरो से नहीं स्टार्ट होगा। और दोस्तों यहाँ पे तो आपको पता है कि फाइव एस ये वाला सेम टू सेम पार्ट आएगा और यहाँ पे डायरेक्टली क्या लिखा होगा दोस्तों, डीएस। तो आपको ये पता है कि फाइव एस मतलब आप जो लैपलास सॉल्व करोगे यहाँ पे लिखो और जस्ट यहाँ पे आपको ये लिमिट पुट कर देना है, इंटीग्रेशन निकाल देना है। जैसे कि आप जब मल्टीप्लीकेशन सॉल्व कर रहे थे तो आप क्या निकाल रहे थे दोस्तों, डेरिवेटिव। अब अगर आप देखोगे कुछ बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए, वो आप पहले देख लो, then इसके बाद हम question one by one start करेंगे, क्योंकि मेरे लेक्चर में हमेशा से खासियत रहा है कि मैं बेसिक चीजों, मतलब मैं हमेशा सोचता हूँ कि हर एक बच्चों को ये लेक्चर समझ में आए। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ लॉग की बेसिक चीजें हैं, जैसे कि अगर सपोज यहाँ पे लॉग एम है और यहाँ पे दोस्तों एन लिखा है, तो फाइनली मैं इसे इस तरह से लिख सकता हूँ लॉग, ये एन क्या हो जाएगा दोस्तों, आगे आ जाएगा, मतलब एन, एन जो है वो एम के ऊपर आ जाएगा इस तरह से। अगर जिन बच्चों को नहीं समझ में आया, जिन मेरे प्यारे दोस्तों को नहीं समझ में आया, उनके लिए एक और एग्जांपल मैं ले ले रहा हूँ। सपोज इस तरह से है तो मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ लॉग ऑफ एक्स और ये फाइव दोस्तों एक्स के ऊपर आ जाएगा। तो ये रूल आपने ऑलरेडी इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा। Then इसके बाद एक और चीज आपको पता होगा, log of a minus log of b, कहीं पे भी आपको दिखाई दिया तो आप डायरेक्टली लॉग लिखो और इसका ए डिवाइड बाय इसका b। Then multiplication of मतलब एडिशन को हम मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करते हैं, वो चीज यहाँ पे यूज नहीं होने वाला है इसलिए मैं नहीं लिख रहा हूं। Then इसके बाद आपको और भी लॉग की क्या क्या प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए, इतनी प्रॉपर्टी अगर पता होने के बाद आपको एक बेसिक इंटीग्रेशन पता होना चाहिए दोस्तों। लॉग यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ, यहाँ पे समझो दोस्तों फंक्शन है और यहाँ पे उसी फंक्शन का क्या है, डेरिवेटिव है, तो डायरेक्टली हम इसका आंसर क्या लिख सकते हैं दोस्तों, लॉग ऑफ फंक्शन, डायरेक्टली हम इसका आंसर लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर मैं एग्जांपल के तौर पे दिखाऊं तो दोस्तों अगर सपोज यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे प्लस वन है और दोस्तों यहाँ पे एक्स है, सपोज यहाँ पे टू एक्स है। अगर आप देखोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस वन जो है दोस्तों उसका डेरिवेटिव निकालो, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स और वन का डेरिवेटिव क्या होता है दोस्तों, जीरो होता है। तो फाइनली ये वाले पार्ट का ऊपर डेरिवेटिव, तो डायरेक्ट मैं इसका answer log x square plus one, log of denominator direct मैं इसका आंसर लिख सकता हूँ, प्लस सी मैं जानबूझ के नहीं लिख रहा हूँ, जस्ट आपको समझाना है। अब दोस्तों कभी कभार ऐसा होगा, जैसे यहाँ पे समझो एस स्क्वायर है, यहाँ पे प्लस वन है और यहाँ पे एस है।
इस तरह से अगर क्वेश्चन आया तो आपको पता होना चाहिए, अगर समझो इस तरह से तो एस स्क्वायर का डेरिवेटिव, जैसे एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है टू एक्स, तो वैसे एस स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होगा टू एस। अब टू एस होगा तो यहाँ पे बस एस है, तो यहाँ पे सपोज मैंने टू लिया और दोस्तों मैंने क्या किया वन बाय टू से क्या किया इसको बैलेंस किया। अब यहाँ पे वन बाय टू से अगर मैंने बैलेंस किया तो फाइनली अब देखो ये वाले पार्ट का ऊपर डेरिवेटिव आपको दिख रहा है, तो डायरेक्टली ये वन बाय टू तो ऐसे ही रहेगा और ये पूरे पार्ट का दोस्तों आपको, ये पूरे पार्ट का आपको इंटीग्रेशन पता है, डायरेक्ट क्या आएगा दोस्तों लॉग ऑफ डिनोमिनेटर मतलब एस स्क्वायर प्लस वन। तो ये चीजें अभी हम सम के बीच में सॉल्व करने वाले हैं, बस आपको कैसे पता होना चाहिए इसलिए मैं यहाँ पे ये सब चीजें बता रहा हूँ। देन वन बाय वन हम स्टार्ट करते हैं। कुछ चीजें जो है दोस्तों वो सम के बीच में मैं आपको बता दूंगा, क्वेश्चन को क्वेश्चन के बीच में। यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी के बारे में आपको बता दूं, सपोज इस तरह से अगर कोई क्वेश्चन रहा a by b log minus में, मुझे लॉग को प्लस करना है, तो बहुत इजी तरीका है दोस्तों, लॉग लिखो और जस्ट इसको उल्टा कर दो, लॉग अपने आप प्लस में हो गया। तो इस तरह से ये बेसिक चीजें आपको पता होना चाहिए दोस्तों। वन बाय वन हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिखाई दे रहा है दोस्तों, अगर आप देखोगे तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, find the Laplace transform of the following. जो भी है तो मैं उसको पहले लैप्लास फॉर्म में लेके गया और मैं देखो यहाँ पे वन बाय टी दिख रहा है तो मुझे ये पता चल रहा है कि ये division of multiplication by t है। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके पहले वाले पार्ट का जैसे हम सॉल्व करते आ रहे थे वन माइनस कॉस टी का आप लैप्लास फाइंड आउट करो, आपको इसका लैप्लास ऑलरेडी पता है। वन का लैप्लास क्या होता है वन अपॉन एस, अगर आप मेरा स्टार्टिंग से लेक्चर देख रहे हैं आपको फॉर्मूले सब पता है। कॉस टी का लैप्लास क्या होगा दोस्तों, फॉर्मूला आपको पता है एस एस स्क्वायर प्लस, अब देखो अगर आप टी के आगे देखोगे तो वन दिखाई दे रहा है, कुछ नहीं है मतलब वन है, तो यहाँ पे क्या आएगा वन का स्क्वायर मतलब वन। तो फाइनली हमने इतना पार्ट कर दिया, इसका भी दोस्तों आपको मार्क्स मिलेगा, इसलिए स्टेप बाय स्टेप आपको जाना है। देन दोस्तों ये होने के बाद अब देखो अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, division of effect of division by t, effect of division by t. Just मैं ऐसे ही लिख रहा हूं, ये नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, मैं इसलिए लिख रहा हूं कि आप जब पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ यहाँ पे ये रूल अब अप्लाई हुआ है। अब देखो यहाँ पे ये तो हमने निकाल दिया दोस्तों, देखो ये हमने same to same one minus cos t, इसका वैल्यू हमने लैप्लास निकाल दिया है, मतलब इसका जो वैल्यू मिला मतलब ये हमें क्या मिला दोस्तों, ये हमें क्या मिला है फाइव एस मिल गया है। और इसके आगे क्या है दोस्तों वन बाय टी, तो आपको पता है कि हम क्या लेते हैं एस टू इन्फिनिटी, सभी को पता है। और दोस्तों इसके बाजू में हम क्या लेते हैं फाइव एस लेते हैं, तो ये पूरा का पूरा हमारा फाइव एस है, तो वन बाय एस और s by s square plus one, और दोस्तों हम यहाँ पे क्या लिखते हैं डी एस।
अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे, थोड़ा सा मैं उसे ऊपर लेता हूँ, देखो बहुत सिंपल तरीके से सॉल्व करते हैं। अगर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखो इसका तो वन बाय एस का, वन बाय एक्स का इंटीग्रेशन आपको पता है, लॉग लॉग एक्स का इंटीग्रेशन, वन बाय एक्स का इंटीग्रेशन डायरेक्ट क्या आएगा, लॉग एक्स आएगा। तो वैसे वन बाय एस का क्या आएगा, लॉग एस आएगा। तो पर यहाँ पे देखो, अगर मैंने बोला था अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने कुछ बोला था, आपको बताया था दोस्तों कि अगर सपोज ऐसा आया कि ऊपर अगर एस आया और नीचे एस स्क्वायर प्लस वन आया या कुछ भी आया नीचे, अगर ऊपर आपको सेम वेरिएबल दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे आप क्या करो, इंटीग्रेशन को एडजस्ट करो उसके डेरिवेटिव को और देन सॉल्व करो। तो दोस्तों यहाँ पे ये वाले पार्ट का अगर मैं डेरिवेटिव बात करूं, एस स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एस आएगा, प्लस वन का डेरिवेटिव जीरो आएगा, तो ऊपर टू एस होना चाहिए, तो पर एस है तो मैं ये टू लेकर आ रहा हूं। और दोस्तों मैं क्या कर रहा हूं पता है, वन बाय टू से बैलेंस कर रहा हूं। तो अपना पार्ट ये वाला है, इंटीग्रेशन में ये वाला पार्ट होगा, चाहिए तो आप लिमिट दोनों को अप्लाई कर दो। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखो मैं इंटीग्रेशन सॉल्व कर रहा हूं, इसका इंटीग्रेशन सभी को पता है क्या आएगा, लॉग एस, और ये वन बाय टू ऐसे ही रहेगा। इसका इंटीग्रेशन सभी को पता है दोस्तों, इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों, डायरेक्ट आप बता सकते हो log of denominator S square plus one, और दोस्तों यहाँ पे लिमिट क्या है, इंफिनिटी, और यहाँ पे क्या है, एस है। अब दोस्तों जैसे ही आप ये लिमिट इंटीग्रेशन सॉल्व कर देते हो तो ये लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आप देखोगे अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, अब मुझे क्या करना है दोस्तों, वन बाय टू बाहर लेना है। मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चों को समझ में आ जाता है कि वन बाय टू रखूंगा तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई करना है, पर कुछ लोगों को नहीं समझ में आता, तो उनके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अगर मुझे वन बाय टू चाहिए तो यहाँ पे भी वन बाय टू चाहिए तो टू ले रहा हूँ। अब यहाँ पे अगर मैंने नीचे टू लिया तो दोस्तों ऊपर भी मुझे टू लेना होगा बैलेंस करने के लिए। अब अगर मैं क्या कर रहा हूँ पता है, वन बाय टू में अगर मैं बाहर ले रहा हूँ, अगर सपोज मैंने वन बाय टू बाहर लिया, वंदे मातरम बाहर चल रहा है क्योंकि आज फिफ्टीन अगस्त है और मैं सुबह के टाइम देख रहे हो नौ बजे के टाइम लेक्चर बना रहा हूँ, तो स्कूल की रैलियां चल रही है और बोल रहे वंदे मातरम, भारत माता की जय। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे वन बाय टू बाहर लिया तो यहाँ पे क्या आया दोस्तों, लॉग एस, और ये यहाँ पे देखो एक टू बचा रहेगा क्योंकि वन मतलब ऊपर का और नीचे का एक टू क्या हुआ बाहर आया और ऊपर एक टू बचा है। और यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये वन बाय टू बाहर आ गया तो यहाँ पे लॉग, यहाँ पे एस स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे दोस्तों इन्फिनिटी और यहाँ पे एस। बहुत सारे लोग ये स्टेप इसके बाद मतलब ये वाला स्टेप आप डायरेक्ट कर सकते थे, कॉमन डायरेक्ट ले सकते थे, पर सबको नहीं समझ में आता इसलिए देखो ये यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आपको मैंने थोड़ी देर पहले बोला था कि अगर आगे कोई नंबर रहेगा तो रेस टू में चले जाएगा, तो ये देखो लॉग है, ये एस के रेस टू में आ जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, log S square plus one और यहाँ पे इन्फिनिटी टू एस। आगे चलते हैं। अब अगर आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन बाय टू, और यहाँ पे ये लॉग, यहाँ पे एस स्क्वायर, यहाँ पे एस स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे दोस्तों इन्फिनिटी और यहाँ पे एस।
अब अगर यहाँ पे भी ये प्रॉपर्टी भी आपको पता है log a minus log b तो डिवाइड में चले जाएगा, ये भी मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया है। अब दोस्तों मैं क्या कर रहा हूँ, लिमिट पुट कर रहा हूँ। अगर आप एक बार यहाँ पे क्या करोगे, देखो एक बार आप यहाँ पे क्या करोगे लॉग, देखो एक बार पुट करके भी दिखा रहा हूँ, इन्फिनिटी का स्क्वायर एस की जगह पे पुट करना है क्योंकि ये ds है, ये देखो यहाँ पे सब जगह पे आपने पुट कर दिया। और सेम एक बार आप क्या करोगे, जहां जहां पे एस है दोस्तों वहां पे ये वाला एस पुट करोगे, तो एस की जगह पे एस पुट करोगे तो कोई फर्क नहीं है, तो भी मैं पुट कर दे रहा हूँ S square plus S square और हमने पुट कर दिया प्लस वन। लिमिट ऐसे ही पुट किया जाता है, एक बार ये लिमिट देन एक बार ये, अपर माइनस लोअर। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वन बाय टू, अब दोस्तों अगर आप देखोगे तो ऊपर इन्फिनिटी का स्क्वायर इन्फिनिटी, यहाँ पे इन्फिनिटी प्लस वन मतलब इन्फिनिटी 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 की जगह पे कैंसिल होके वन हो जाएगा। ऐसे एक समझने के लिए सबको बता रहा हूँ कि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए समझने के लिए बता रहा हूँ। तो यहाँ पे लॉग वन आएगा और लॉग वन का आंसर क्या आता है दोस्तों, जीरो आता है। तो हमेशा याद रखना जब भी आप इन्फिनिटी पुट करोगे तो हमेशा आंसर क्या आने वाला है, जीरो आने वाला है। और ये वाले पार्ट का log s square plus one. अब दोस्तों अगर आप देखोगे और अच्छे से लिखने की कोशिश करोगे, मेरे मैथ्स का हमेशा से रूल है कि मैं बेसिक स्टेप से जाता हूँ, हर एक स्टेप बताता हूँ। ये जो मैं स्टेप्स लिख रहा हूँ बुक में आपको हर एक स्टेप नहीं दिखाई देगा और इवन सब लोग ये स्टेप नहीं बताएंगे, इसलिए मेरा मैथ्स सभी को समझ में आता है और जरूर लेक्चर एंड होने के बाद आप बहुत अच्छा कमेंट करते हो। अब दोस्तों देखो ये वाला भी रूल आपको पता है कि माइनस हटाना है तो ये लॉग लिखा, जस्ट इसको उल्टा कर दो, ऊपर नीचे कर दो, तो ये भी आपको मैंने सिखाया है और फाइनली अपना आंसर आ गया। तो इस तरह से डिवीजन वाली चीजों को आपको सॉल्व करना है। अगर आपने एक क्वेश्चन अच्छे से समझा तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप आगे के सभी क्वेश्चंस को बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकते हो। अब देखो ये क्वेश्चन है, बहुत सिंपल तरीके से आप सॉल्व करोगे। देखो पहले मैं क्या करूंगा, Laplace of sine square two t निकालूंगा। अब देखो यहाँ पे टी से डिवाइड है, उसका मतलब ये है वन बाय टी। अब यहाँ पे अगर मैं इसका आंसर निकालूंगा तो सबसे पहले देखो आपको मैंने स्टार्टिंग के लेक्चर में एक बेसिक फॉर्मूला दिया है साइन स्क्वायर टी का, मैंने आपको देखो दिया है sine square sine square t which is equal to one minus cos two t upon two, मैंने ये फॉर्मूला आपको दिया है। बस आपको इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ये समझना है कि यहाँ पे टी का डबल होता है, तो यहाँ पे क्या आएगा one minus cos two t है तो टू टी का डबल क्या हो जाएगा four t divide by two. अब क्या होगा दोस्तों, वन बाय टू बाहर आ जाएगा, देखो वन बाय टू बाहर आ गया और Laplace of one minus cos four t, और ये देखो वन बाय टी है, और यहाँ पे अगर आप सॉल्व करोगे तो वन का लैपलास वन बाय एस और इसका लैपलास क्या आएगा दोस्तों, कॉस है तो ऊपर s, s square plus four का मतलब क्या सिक्सटीन, यहां तक हो गया। अब ये होने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, वही Effect of division by t. ये जस्ट मैं आपके लिखने के लिए चीजें समझने के लिए लिख रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि इसके बाद ये रूल अप्लाई हो रहा है। तो दोस्तों देखो यहाँ पे जस्ट यहाँ पे साइन स्क्वायर टू टी है और यहाँ पे हम टी से डिवाइड कर रहे हैं, मतलब वही वन बाय टी। और अगर आप देखोगे तो आपको पता है कि यहाँ पे हम क्या लेंगे एस टू इन्फिनिटी और सेम टू सेम जो भी हमें दिया है ये पूरा का पूरा अपना क्या है दोस्तों फाइव एस है। तो वन बाय टू इसका जो है वो बाहर ले ले रहा हूँ डायरेक्ट, अंदर क्या आएगा one by S, S upon S square plus sixteen और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी एस। अब अगर आप थोड़ा सा मैं इसे ऊपर ले सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर आप देखोगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों ये वन बाय टू ऐसे ही रहेगा, इसका भी आंसर आप लिख सकते हो लॉग एस, पर इसका आंसर डायरेक्ट नहीं लिखते, आपको पता है यहाँ पे टू लेना है और यहाँ पे वन बाय टू से बैलेंस करना है। और आपका ये पूरे का इंटीग्रेशन आपको डायरेक्ट पता है, अगर कोई भी फंक्शन है उसका ऊपर डेरिवेटिव है तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं दोस्तों। देखो ये वन बाय टू तो ऐसे ही लिखूँगा और इसका आंसर मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, जो भी अपना डिनोमिनेटर है वो हम डायरेक्ट लिखेंगे एंड then, अ, यहाँ पे जो भी हमारा लिमिट होगा वो हमने लिख दिया। अब आपको देखो अब डायरेक्ट पता होना चाहिए, ये देखो वन बाय टू मैं बाहर ले रहा हूँ तो यहाँ पे जनरली क्या हो जाएगा वन बाय टू इससे अगर मल्टीप्लाई होगा तो वन बाय फोर, और जब वन बाय टू बाहर आएगा तो यहाँ पे दोस्तों टू आएगा। तो अब ये स्टेप आप अगर आपको नहीं पता होगा तो इसके पहले वाले समय मैंने पूरा बेसिक से बताया। तो यहाँ पे डायरेक्ट क्या हो जाएगा log S square plus sixteen और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों इन्फिनिटी टू एस। अब अगर आप देखोगे दोस्तों आगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे दोस्तों ये देखो ये वन बाय फोर है, ये यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये आपको पता है कि लॉग एस स्क्वायर ये टू ऊपर आ जाएगा लॉग। देखो इसमें हर एक सम में लैप्लास में एक चीज सेम है कि अगर आपने प्रैक्टिस कर लिया तो हर एक सम में वही चीजें रिपीट होती है। और दोस्तों ये वन बाय फोर, अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा लॉग, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों एस स्क्वायर, यहाँ पे एस स्क्वायर प्लस सिक्सटीन, क्यों मैं कर रहा हूँ क्योंकि माइनस है, और यहाँ इन्फिनिटी और यहाँ पे एस। अब देखो एक और चीज आपको पता है, जैसे ही मैं इन्फिनिटी इसके अंदर पुट करूँगा इसका आंसर जीरो आएगा, मैंने पहले ही आपको एक्सप्लेन कर दिया। और यहाँ पे डायरेक्ट आंसर क्या आएगा लॉग एस स्क्वायर प्लस सिक्सटीन और इक्वल टू। अब अगर मैं आगे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो दोस्तों ये वन बाय फोर, ये लॉग और ये एस स्क्वायर प्लस सिक्सटीन ऊपर और नीचे एस स्क्वायर, और ये फाइनली सॉल्व हो गया। तो दोस्तों आपको पता है ये माइनस है, उसको हम प्लस में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब देखो सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करने में कितना जल्दी हुआ, बहुत जल्दी हमने तरीके से सेकंड क्वेश्चन सॉल्व किया। तो फर्स्ट क्वेश्चन में स्टार्टिंग में टाइम लगता है आपको समझाने के लिए। अब देखो दोस्तों ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस टाइप का एक क्वेश्चन आपको सॉल्व करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे दोस्तों टी स्क्वायर है, टी स्क्वायर के क्वेश्चन आने के चांस। अब टी स्क्वायर वाले क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछे गए, ऊपर का जो टर्म है वो चेंज हो जाएगा, पर सॉल्व करने का तरीका यही है। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, सब कुछ पहले सेम सॉल्व करना है जैसे हमने पीछे सॉल्व किया है। देखो मैं क्या कर रहा था पहले, वन माइनस कॉस टी इसको मैं सॉल्व करूंगा और ये हमने पीछे सॉल्व किया तो इसका वन बाय एस लेप्लास और इसका दोस्तों एस अपॉन वन, ये तो सभी को पता है। देन इसके बाद हम क्या कर रहे थे दोस्तों, इसके बाद आप क्या करो पता है, टी से डिवाइड करो, डायरेक्ट टी स्क्वायर नहीं आएगा, पहले टी से आप डिवाइड करो, डिवीजन बाय टी आप लिख सकते हो। अब डिवीजन बाय टी अगर मैं करता हूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, एस टू इंफिनिटी, और जो भी ऊपर टर्म है दोस्तों वो सेम टू सेम यहाँ पे आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, टी एस। अब देखो मैं अगर इसे सॉल्व करने जाता हूँ तो आपको पता है दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, देखो यहाँ पे ये टू हो जाएगा और ये वन बाय टू से बैलेंस कर दिया। अब इसका इंटीग्रेशन सभी को पता है लॉग एस, यहाँ पे ये वन बाय टू ऐसे ही है, यहाँ पे इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा दोस्तों, log x square plus one और यहाँ पे इन्फिनिटी टू एस, ये तो बेसिक सभी को पता है। अब देखो मैं वन बाय टू बाहर ले रहा हूँ डायरेक्ट, जब मैं वन बाय टू बाहर लूंगा तो यहाँ पे टू आ जाएगा लॉग एस। अगर आपने मेरा फर्स्ट क्वेश्चन ध्यान से सुना होगा, देखा होगा, तो ये स्टेप मैंने वहां पे एक्सप्लेन करके दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वन बाय टू है, ये लॉग एस है, ये उसके ऊपर आ गया, और यहाँ पे क्या हो गया log s square plus one, और यहाँ पे दोस्तों इन्फिनिटी टू एस। अब मैं अगर आगे चलने की कोशिश करूं तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये वन बाय टू, ये लॉग, ये एस स्क्वायर और ये एस स्क्वायर प्लस वन और ये इन्फिनिटी टू एस, और ये वन बाय टू। अब मैं अगर ये पुट करूं, इन्फिनिटी पुट करूंगा तो आंसर जीरो आएगा, वो मैंने आपको पीछे दिखा दिया है। अब मैं एस पुट करूंगा तो आंसर क्या आएगा दोस्तों, log x square plus one. बहुत अच्छे से देखो, अगर अभी आप इतने में ही अगर बोर हो गए, पूरा नहीं देखोगे वीडियो, पता चला आगे जो क्वेश्चन, क्योंकि आगे बहुत जोरदार क्वेश्चन लेने वाला और उस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो पहले मैं एक लेबल होता है हमारा, पहले question wise question wise question wise, फिर ऐसे में जाता हूँ, ऊपर जाना पड़ता है, तो इसलिए हर एक क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे तो ही होगा। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको पता है ये लॉग प्लस में चले जाएगा और जस्ट ये उल्टा हो जाएगा। ये चीजें तो आई थिंक सबको पता है, पता है मतलब अभी पता चल गई। अब ये हमारा जो आंसर था दोस्तों किसका था, Laplace of one minus cos t था शायद, हाँ देखो one minus cos t upon t, तो one minus cos t upon t का आंसर था। बट अपने को क्वेश्चन में क्या चाहिए दोस्तों, one minus cos t upon t नहीं चाहिए, one minus cos t upon t square चाहिए। तो पहले अगर कभी भी अगर ऐसा टी स्क्वायर आया तो पहले आपको क्या करना है, वन माइनस कॉस टी निकालना है, देन आपको टी स्क्वायर मिलेगा दोस्तों। तो अब देखो अगेन डिवीजन, अगेन division by t, वहां पे भी आप लिख सकते हो डिवीजन बाय टी। अब देखो मैं अगेन फिर से डिवीजन कर रहा हूं तो ये क्या हो जाएगा वन माइनस कॉस टी, और अगर मैं इसको फिर से टी से डिवाइड करूंगा तो टी इंटू टी क्या हो जाएगा टी स्क्वायर, जो हमें चाहिए, फाइनली हमें यही चाहिए। फिर से मैं क्या करूंगा दोस्तों, अगर अगेन मैं डिवीजन कर रहा हूं तो वही है कि s to infinity of phi s, phi s तो हमारा ये पूरा है जिसमें से कांस्टेंट हम बाहर ले ले रहा हूँ, और ये log of s square plus one upon s square हमने लिख दिया, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी एस। अब यहाँ पे थोड़ा सा सतर्क हो जाना, आपने ट्वेल्थ क्लास में एक रूल पढ़ा होगा कि कभी भी अगर समझो इंटीग्रेशन में यहाँ पे अगर सपोज लॉग एक्स आ रहा है और ये डी एक्स है, तो यहाँ पे हमेशा u into v rule apply होता है, और u into v rule में लॉग एक्स को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों वन से, तो ये क्या हो जाएगा आपका u और ये क्या हो जाएगा v। मैं जानबूझ के इसको u into we rule से ही सॉल्व करूंगा, जिससे आपको ट्वेल्थ वाला u into we rule सभी को याद है। देखो ट्वेल्थ वाले u into we rule का फॉर्मूला क्या था, अगर ये u भी है, इसका लिमिट है ए टू बी और ये dx है, तो दोस्तों ये u ये v और ये यहाँ पे क्या आ जाएगा ए टू बी, और माइनस यहाँ पे क्या होगा ए टू बी, यहाँ पे d by d x of u और v dx और यहाँ पे dx। तो ये इस तरह से इसका डेफिनेट फॉर्म में फॉर्मूला था इस तरह से। अगर ये फॉर्मूला अगर आपको नहीं याद है, अब बहुत सारे लोग वो वाला भी कर सकते हो जो जनरली बहुत सारे लोग करते हैं, तो उस वाले पार्ट से मैं नहीं जा रहा हूं, उस वाले पार्ट से दोस्तों मैं नहीं जा रहा हूं, मैं इस वाले पार्ट से जा रहा हूं कि इससे थोड़ा सा आपको चीजें जो आपने ट्वेल्थ में किया तो वो आपको समझ में आया। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि इसके आगे आप इंटीग्रेशन कैसे सॉल्व करते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब दोस्तों ये अपना पूरा का पूरा u हो गया और v दोस्तों हमारा क्या हो गया, v हमारा वन हो गया, जैसे लॉग के साथ v हमारा क्या हो गया वन। अब देखो मैं यहाँ पे इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा हूं, ध्यान से देखो u क्या है हमारा log s square plus one upon s square, और integration of v, integration of v direct मैं लिख रहा हूं, देखो इंटीग्रेशन ऑफ वन क्या होगा दोस्तों, वन डी एस आएगा, तो integration of one D S क्या होगा, s होगा। जैसे integration of one d x क्या होता है, x होता है, तो वैसे वन डी एस क्या होगा दोस्तों, s होगा। तो ये भी हमने डायरेक्ट लिख दिया, और डायरेक्ट बी टू ए मतलब यहाँ पे हम डायरेक्ट इसका जो भी लिमिट है वो हम लिख दे रहे हैं आ, ये। और दोस्तों उसके आगे वन बाय टू है, तो वन बाय टू हमें ये वाले ब्रैकेट के आगे लिखना होगा, क्योंकि ये वन बाय टू पूरे का होगा, तो ये वन बाय टू हमने लिख दिया, कोई गलती मत करना यहाँ पे। देन दोस्तों माइनस है, देखो माइनस है, फॉर्मूला याद कर लेना दो तीन बार लिख के। अब देखो यहाँ पे लिमिट है, लिमिट क्या है एस टू इन्फिनिटी, एंड then दोस्तों देखो डेरिवेटिव ऑफ u, हमें क्या करना है, ये वाले पार्ट का डेरिवेटिव लेना है। Log x का डेरिवेटिव क्या होता है दोस्तों, वन अपॉन एक्स, तो x की जगह पे जो भी आया वो हम लिख रहे हैं, जो भी आया देखो x वन log x, ये पूरा का पूरा x है, तो वन अपॉन जो भी x की जगह था वो मैंने लिखा। ये स्टेप आपको बुक में ऐसे नहीं मिलेगा, डायरेक्ट लिखा होगा, तो इसलिए ध्यान दो। देन दोस्तों आपको पता है कि रूल वाइज यहाँ पे क्या आना चाहिए था, वन अपॉन एक्स आना चाहिए था। एक्स मतलब यहाँ पे वन अपॉन एस आना चाहिए था, क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू एस चल रहा है। बट दोस्तों यहाँ पे s square plus one upon x square आया, मतलब ये बैड फंक्शन है, मतलब फिर से इसका डेरिवेटिव लेना है। और अगर इसका फिर से डेरिवेटिव लेना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको समझना चाहिए कि यहाँ पे u into v rule u by v rule आएगा, क्योंकि अगर मैं इस वाले पार्ट का डेरिवेटिव लेता हूँ d by d x of s square plus one upon s square, अगर मैं इस पार्ट का लेता हूँ तो ये दोस्तों u है और ये क्या है, v है, u by we rule. और u by we rule हमने पहले ही डिस्कस किया है, मतलब पहले यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, देखो ये u है और ये क्या है, v है, तो हम पहले v लिखेंगे, v मतलब हमने लिख दिया। देन डेरिवेटिव ऑफ u, अगर मैं u का डेरिवेटिव लूँ तो s स्क्वायर प्लस वन का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, टू एस, देन माइनस, अब देखो मैंने v लिखा, देन डेरिवेटिव ऑफ u लिखा, अब u लिखूंगा, देखो u सेम टू सेम लिखूंगा और मैं क्या करूंगा, डेरिवेटिव ऑफ v निकालूंगा। अब s स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, टू एस, और नीचे जो है ये जो भी v है उसका स्क्वायर होगा, तो मतलब s स्क्वायर है, अगर मैं उसका स्क्वायर करूं तो s रेस टू फोर हो जाएगा, s रेस टू फोर। तो फाइनली दोस्तों ये जो बैड फंक्शन था हमने उसका डेरिवेटिव भी निकाल लिया। अब यहाँ पे ये होने के बाद दोस्तों integration of v d x, integration of v हमें पता है वन है और वन का इंटीग्रेशन क्या होगा, यहाँ पे s होगा और यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू है तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ds, और ये मेन ब्रैकेट क्या हो गया, क्लोज हो गया। अगर आपने इसे अच्छे से सॉल्व कर दिया तो आपका आंसर आ जाएगा। थोड़ा सा मैं टाइम ले रहा हूँ चीजों को अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए कि आपको समझ में आए। अब दोस्तों ये वन बाय टू ऐसी ही है, अगर आपको पता है कि ये इन्फिनिटी अगर इसमें आप पुट करोगे तो आंसर क्या होगा, इसका जीरो होगा, उसकी वजह से पूरा आंसर जीरो आ जाएगा। तो डायरेक्ट इसमें आप बस एस पुट करो और आपको पता है कि जीरो, देखो मैं यहाँ पे पुट कर रहा हूँ, मैंने एक बार पुट किया तो जीरो आया, और यहाँ पे लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर ये एस की जगह पे पुट किया वैसे ही रहेगा, जहां जहां पे एस है मैंने एस पुट कर दिया और ये वाला पार्ट हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे अच्छे से देखना, ये माइनस है, ये एस टू इन्फिनिटी है, और ये देखो ये एस स्क्वायर ऊपर आ जाएगा, एस स्क्वायर ऊपर आ गया तो यहाँ पे एस स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे दोस्तों ये देखो ये इससे मल्टीप्लाई हो गया तो टू एस क्यूब हो जाएगा, और यहाँ पे देखो ये टू एस इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू एस क्यूब, और देखो ये टू एस होगा और यहाँ पे प्लस माइनस माइनस आएगा अपॉन यहाँ पे एस रेस टू फोर, और देखो यहाँ पे एक और एस है और फाइनली दोस्तों यहाँ पे ds है और ये पूरे का। अब देखो यहाँ पे जो भी चीजें हैं, देखो मैं उसको बता रहा हूँ, देखो ये प्लस है, ये माइनस है, कैंसिल हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये देखो यहाँ पे ये एस क्यूब है, हाँ एक्स स्क्वायर है, तो इसमें से एक्स स्क्वायर गया तो यहाँ पे एस स्क्वायर बचा, फिर इसमें से एक एस इसमें चले गया। अब फाइनली देखेंगे तो ऊपर क्या हुआ, माइनस टू एस है और यहाँ पे एस है, तो ये एस एस कैंसिल हो गया। तो फाइनली अब क्या बचा ऊपर, माइनस टू एस बचा। तो देखो अब ध्यान से अच्छे से देखो, ये वन बाय टू, ये अब देखो मैं इसे सिस्टमेटिक लिख दे रहा हूँ, ये माइनस साइन हटा के मैं यहाँ पे क्या लिख दे रहा हूँ, log S square plus one, और ये एस ऐसे ही रहेगा, तो चाहिए तो इसे आगे ले ले रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी भी मैं इंटीग्रेशन नहीं अप्लाई कर रहा हूँ, सब स्टेप्स लिख रहा हूँ कि आपको समझ में आए। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दोस्तों देखो ऊपर ऊपर मेरे हिसाब से सभी जगह पे बस माइनस टू बचा है, और तो मुझे लग नहीं रहा है कि कुछ भी बचा हुआ है। तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे प्लस, और ये टू भी बाहर आ जाएगा। और तो फाइनली यहाँ पे क्या बचा है दोस्तों, one upon S square plus one, और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी एस और ये। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जरूर एक और चीज सीखने मिलेगा, कभी भी ये मैंने ऑलरेडी आपको जब मैं डबल इंटीग्रेशन पढ़ा रहा था तो उसी टाइम मैंने बता दिया था कि one upon x square plus a square अगर आया और यहाँ पे डी एक्स है, तो दोस्तों आप इसे ऐसे लिख सकते हो कि one upon a tan inverse, formula है इसका tan inverse x by plus c है, पर अब जब हम यहाँ लिमिट पुट करते हैं तो सी नहीं लेते, तो इस तरह से ये इसका फॉर्मूला है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे ध्यान से अच्छे से देखिए, ये वन बाय टू है। देखो मैथ्स यही होता है कि आप किस तरह से स्टेप बाय स्टेप चीजों को क्लियरली सॉल्व करते आ रहे हो कि कंफ्यूज नहीं होना है। देखो मैं मैं ब्रैकेट सब कुछ मैं प्रॉपर रख रहा हूँ। देखो ये एस है, ये लॉग है, और ये दोस्तों एस स्क्वायर प्लस वन है। हाँ, सभी चीजों को मैंने प्रॉपर रखा है कुछ। अब देखो दोस्तों ये टू भी ऐसी है। अब देखो मैं यहाँ पे इंटीग्रेशन अप्लाई कर रहा हूँ। अब इंटीग्रेशन अगर आप अप्लाई कर रहे हो, क्यों मैं ये वाला इंटीग्रेशन यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, क्योंकि ऊपर देखोगे तो एस वाला टर्म नहीं है। अगर एस वाला टर्म होता तो मैं बैलेंस करता, याद है टू से और वन बाय टू लिखता, तो वहां पे जब भी ऊपर नहीं है तो ये वाला फॉर्मूला आएगा, हमेशा याद रखना। तो one upon a, one upon a मतलब दोस्तों यहाँ पे ए का मतलब क्या है, वन है। देन यहाँ पे क्या आएगा, टेन इनवर्स एक्स का वैल्यू यहाँ पे क्या है दोस्तों, एस है, और ए का वैल्यू क्या है, वन है। और फाइनली यहाँ पे आंसर क्या है, लिमिट क्या है दोस्तों, यहाँ पे जो भी लिमिट्स है वो आपको लिख देना है। और यहाँ पे तो हमने ये इंटीग्रेशन भी क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व कर दिया। अब बस हमें क्या करना है, इसको सिस्टमेटिक अच्छे तरीके से सॉल्व करना है और इसका फाइनल आंसर निकालना है। तो ये वन बाय टू अभी भी मैं ऐसे ही रख रहा हूँ, ये S log S square S square plus one ये भी ऐसे ही रख रहा हूँ। अब दोस्तों ये देखो ये टू।
अब अगर आप देखोगे तो ये वन बाय वन का मतलब कुछ नहीं है और ये टेन इनवर्स एस है, तो एक बार आप क्या करोगे, यहाँ पे टेन इनवर्स एस की जगह पे इन्फिनिटी आएगा, इन्फिनिटी को मैं ज्यादा ही फॉर्म में लिख रहा हूँ, हाँ। अब एक बार फिर से एस आएगा तो यहाँ पे क्या आएगा, टेन इनवर्स एस। अब देखो यहाँ पे ये देखो ये वन बाय टू, ये S log S square plus one plus two. अब मुझे बताओ टेन इनवर्स इन्फिनिटी का आंसर कितना होता है, टेन के टेबल में जाओ चेक करो वैसे तो आपको पता चल जाएगा, या तो आप अपने कैलसी से भी देख सकते हो। तो इसका आंसर दोस्तों पाई बाय टू आएगा, आप चेक कर लेना। और दोस्तों यहाँ पे ये टेन इनवर्स एस ये ऐसे ही रहेगा। तो फाइनली हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं और यहाँ तक पहुंचने के बाद अगर हम देखें तो ये मैं वन बाय टू अगर अंदर मल्टीप्लाई करूँ, ये वन बाय टू को अगर अंदर मल्टीप्लाई करूँ तो ये क्या होगा, S by two log S square plus S square plus one, और ये वन बाय टू यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो ये देखो ये टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनली यहाँ पे क्या बचेगा, पाई बाय टू माइनस, ये प्लस साइन है तो अंदर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, टेन इनवर्स एस। तो देखो फाइनली इसका आंसर दोस्तों ये आया। इतने लंबे टाइम के बाद फाइनली हमने इसका आंसर ला दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो ये फर्स्ट टाइप के जितने भी क्वेश्चन है आपने सॉल्व कर लिया। थोड़ा सा आप ट्रिकी क्वेश्चन पे जाते हैं। ये एक ट्रिकी क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आपको सिक्स मार्क्स में दिखाई देंगे, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको सॉल्व करना चाहिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो हमें दिखाई दे रहा है zero to infinity e raise to minus t और sine square t by t d t equal to one by four log five, मतलब अपने को प्रूफ करना है। और ये क्वेश्चन यूनिवर्सिटी ने बहुत बार पूछा हुआ है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करके जाना चाहिए और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सिंपल है। और इस तरह का मैंने आपको पहले भी क्वेश्चन सॉल्व करा है। प्लीज कोई भी कंफ्यूज मत होना। जब भी मैंने बोला है कि अगर कहीं पे भी अगर आपको जीरो टू इन्फिनिटी दिखाई दिया और ई रेस टू कुछ भी दिखाई दिया, अगर e raise to two t जो भी, जो भी दिखाई दिया, तो समझ जाना कि यहाँ पे लास्ट में सब्स्टिट्यूशन है, यहाँ पे लास्ट में हमें एस का वैल्यू पुट करना है। इस तरह का मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व करा है, स्टार्टिंग के एक्सरसाइज में सॉल्व करा है, मतलब स्टार्टिंग के लेक्चर्स में सॉल्व करा है। चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग मैंने ये क्वेश्चन आपको सॉल्व कराया है, तो उसी के आगे उसी में एक आध सम मैंने सॉल्व करा, तो ध्यान रखना। अब देखो मैं इसे सॉल्व कैसे कर रहा हूँ, पूरा का पूरा सेम है। देखो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एल ऑफ जो भी मेरा ये वैल्यू है एफ ऑफ टी का, देखो ये, ये ई है और ये मैं एफ ऑफ टी ले रहा हूँ, तो L of f of t का जो भी मेरा वैल्यू है, देखो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एल ऑफ, पहले मैं साइन स्क्वायर टी ले रहा हूँ, पहले क्या करो पता है, वन एक एक वैल्यू लो, साइन स्क्वायर टी। अगर इसके आप लैप्लास कैसे निकालोगे तो साइन स्क्वायर टी का लैप्लास आपको पता है दोस्तों, ये एल है one minus cos two t upon two. अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये देखो वन बाय टू आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा one minus cos two t. अब यहाँ पे अगर आप सॉल्व करते हो तो दोस्तों यहाँ पे वन का लैप्लास क्या आएगा दोस्तों, वन बाय एस, ऐसे ही याद हो चुका है। और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, एस, यहाँ पे एस स्क्वायर और यहाँ पे टू का स्क्वायर कितना होगा दोस्तों, फोर। तो फाइनली हमने ये निकाल लिया। इतना भी अगर आपने सॉल्व किया इसका ही मार्क्स है। हमें दिखाई दे रहा है डिवाइड बाय टी है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, डिवीजन बाय टी। तो फाइनली दोस्तों ये क्या हो जाएगा, एल, यहाँ पे क्या है दोस्तों sine square t divide by t. और अगर मैं डिवीजन बाय टी करता हूँ तो आपको पता है कि हम इंटीग्रेशन लेते हैं जीरो टू इन्फिनिटी, ये वन बाय टू हम बाहर ले लेंगे, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय एस, और यहाँ पे क्या है दोस्तों एस, और यहाँ पे क्या है एस स्क्वायर प्लस फोर। अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो ये भी आपको स्टेप पता है कि दोस्तों यहाँ पे हम टू लेते हैं और यहाँ पे वन बाय टू से बैलेंस करते हैं जब भी ऊपर एस दिखाई दिया। तो दोस्तों यहाँ पे ये क्या हो गया वन बाय टू, और मैं इसका इंटीग्रेशन लूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों लॉग एस, और यहाँ पे ये देखो वन बाय टू ऐसे ही है, और यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों लॉग ऑफ डिनोमिनेटर जो भी है। अब यहाँ पे ये सॉल्व होने के बाद अगर मैं इसे आगे सॉल्व करूं तो दोस्तों देखो ये वन बाय टू, और अगर मैं वन बाय टू बाहर लूं कॉमन लूं तो ये फाइनली क्या हो जाएगा दोस्तों वन बाय टू के बदले यहाँ पे क्या हो जाएगा वन बाय फोर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टू लॉग एस, आपको पता है यहाँ हमें टू से मल्टीप्लाई करना होगा जब भी हम कॉमन लेंगे, और ये तो कॉमन में चले गया तो यहाँ पे क्या होगा log s square plus four, और यहाँ पे अब दोस्तों ये वन बाय फोर, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा लॉग एस स्क्वायर, यहाँ पे क्या log s square plus four, अब यहाँ पे ये वन बाय फोर, यहाँ पे ये लॉग, और दोस्तों यहाँ पे क्या होगा ये डिवाइड में आ जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा एस स्क्वायर, यहाँ पे क्या होगा एस स्क्वायर प्लस फोर। देखो हमने ये भी लिख दिया, सॉरी यहाँ पे मैं लिमिट नहीं लिखते जा रहा हूँ लगता है, यहाँ पे मुझे लिमिट यहाँ पे डाल देना चाहिए था, infinity s infinity s infinity s infinity s. अब दोस्तों ये भी आपको आता है सॉल्व करने, देखो ये वन बाय फोर ये वाला पार्ट आपको आता है, इन्फिनिटी जैसे ही मैं पुट करूंगा आंसर जीरो आएगा, देन माइनस, देन यहाँ पे क्या होगा log of s s square plus four. Practice हो गया होगा इतने बार चीजें करके। तो ये वन बाय फोर, इसको जस्ट उल्टा कर दोगे तो ये प्लस हो जाएगा, तो देखो मैंने इसको उल्टा कर दिया, अब ये प्लस हो गया। तो फाइनली दोस्तों ये मेरा आंसर किसका आया, L of sine square t by t का। अब अगर आप ध्यान से करोगे, ध्यान से अगर आप चीजों को समझने की कोशिश करोगे तो दोस्तों ये देखो मेरा ये जो आंसर है।
Laplace of sine square t by t equal to, इसका आंसर कितना है दोस्तों, one by four log of s square plus four upon s square, ये आंसर आया। और दोस्तों अगर आप ध्यान से बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये जो, जो भी यहाँ पे जो भी हमें वैल्यूज दिखाई दे रही है, देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ one by four log s square plus four upon s square, ये जो आंसर आया है दोस्तों, ये जो भी आंसर आया है ये इनडायरेक्टली जीरो टू इन्फिनिटी हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था, फर्स्ट पार्ट में बताता हूं मैं, e raise to minus s t f of t d t, इसका आंसर है। आप बोलोगे ऐसे कैसे, तो देखो यहाँ पे zero to infinity e raise to minus s t मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में लिख के दिया f of t d t which is equal to, हम इसे डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, Laplace of f of t. तो दोस्तों यहाँ पे ये वाला जो हमने पार्ट निकाला, ये जो हमने निकाला, तो ये इक्वल टू क्या है, Laplace of f of t है, क्योंकि एफ ऑफ टी का ये जो इसके आगे जो फंक्शन था एफ ऑफ टी का ही पार्ट है, तो हमने ये वाला पार्ट निकाला, ये वाला पार्ट, तो इसका ही आंसर ये है, तो मैं इसकी जगह पे ये लिख सकता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे इसी का मतलब ये है, बट हमें हमारे क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ये लिखो और इसके आगे आपको ये लिख देना है। और हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दोस्तों अगर आप जाते हो तो हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे एस नहीं है दोस्तों, माइनस टी है, तो यहाँ पे क्या है माइनस टी। तो मतलब मुझे समझ में आया कि यहाँ पे अगर माइनस टी है तो मतलब एस का वैल्यू कितना है, अगर समझो माइनस टू टी होता तो एस का वैल्यू कितना होता टू, माइनस थ्री टी होता तो थ्री, पर यहाँ पे माइनस टी है मतलब पुट एस इक्वल टू कितना वन। मैंने ऑलरेडी लेक्चर नंबर सेकंड में इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, कंफ्यूज मत होना कि सर यहाँ तो e raise to s t आया तो फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई करना है। दोस्तों वहां जीरो टू इन्फिनिटी नहीं होता, फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम जाके अच्छे से देखो। अब दोस्तों यहाँ पे अब देखो इसी को मैं चेंज कर रहा हूँ, देखो यहाँ zero to infinity e raise to s की जगह पे वन पुट करेंगे तो minus t f of t और डी टी इक्वल टू, इसका आंसर क्या है दोस्तों, अगर आप और अच्छे से समझना चाहते हो तो एक मिनट में आपको बता रहा हूँ, पहले इतना तो आप लिख लो। लॉग ऑफ यहाँ पे देखो वन पुट किया, वन का स्क्वायर वन और प्लस फोर डायरेक्ट फाइव और ये नीचे वन, तो फाइनली मैं इसे क्या लिख सकता हूँ one by four log five. Direct मैं इसे क्या कर सकता हूँ दोस्तों, लिख सकता हूँ। देखो यहाँ पे देखो कोरोलरी समझो zero to infinity e raise to minus s t f of t which is f of t d t which is equal to f of Laplace of f of t.
Laplace of f of t. अब दोस्तों यहाँ पे लैपलास ऑफ क्या है, हमने क्या निकाला, Laplace of sine square t upon t हमने अगर सपोज निकाला तो इसका कैसे बनेगा, zero to infinity e raise to minus t. यहाँ पे क्या आएगा, एफ ऑफ टी की जगह पे क्या आ जाएगा दोस्तों, sine square t upon t और डी टी। तो देखो मैं ये इक्वल टू ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो देखो इसलिए मैंने इसकी जगह पे देखो इसकी जगह पे मैंने ये लिखा है, देखो zero to e raise to s t f of t. अब समझा आपको कि मैंने इसकी जगह पे ये क्यों लिखा है, तो देखो यहाँ पे मैंने इसकी जगह पे ये लिखा है और बस मुझे समझ में आ गया कि एस इक्वल टू क्या पुट करना है, वन, और फाइनली हमने पुट किया और शायद मेरा आंसर भी आ गया दोस्तों one by four log five, देख लो। तो बस सॉल्व तो पूरा का पूरा सेम करना है, बस लास्ट में जाके चेंजेस हो जा रहा है, थोड़ा सा लास्ट में जाके चेंजेस हो जा रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखो ये क्वेश्चन देखने के बाद बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, बहुत ही डेंजर क्वेश्चन है, आ, कैसे सॉल्व होगा सर। पर बहुत ही सिंपल है दोस्तों। देखो यहाँ पे, यहाँ जीरो टू इंफिनिटी अगर आपको दिखाई दिया तुरंत आप क्लिक कर लेना कि यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन है लास्ट में, जीरो टू इंफिनिटी अगर कहीं, हाँ अगर एस टू इंफिनिटी वो अलग है, जीरो टू इंफिनिटी की बात कर रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पे डिवाइड बाय टी है तो समझ जाना division, effect of division by t भी है। अब दोस्तों मैं क्या करूंगा, सबसे पहले लैपलास निकालूंगा, Laplace of cos of A t minus cos of B t. अब कॉस ऑफ ए टी और कॉस ऑफ बी टी का आंसर क्या आएगा दोस्तों, one upon sorry s upon s square plus a square, और यहाँ पे क्या आएगा s upon s square plus b square. तो ये हमारा इसका आंसर आ गया। अब ये आंसर आने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, डिवीजन बाय टी लेना है। तो मैं यहाँ पे देखो cos a t minus cos b t and division by क्या ले रहा हूँ दोस्तों, टी। तो फाइनली अगर मैं इसे सॉल्व करता हूँ तो डिवीजन बाय टी में हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम क्या लेते हैं एस टू इन्फिनिटी और जो भी वैल्यू दिया है दोस्तों s s square plus a square s s square plus b square और यहाँ पे क्या लिखेंगे दोस्तों डी एस। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे भी इंटीग्रेशन आया है, तो यहाँ पे हम टू लेंगे क्योंकि ऊपर एस आया है और वन बाय टू से बैलेंस कर रहे हैं, और यहाँ पे भी टू लेंगे और वन बाय टू से बैलेंस कर रहे हैं। अगर ये वाला पार्ट आप देखो तो उसका ऊपर आपको डेरिवेटिव मिल गया, इस वाले पार्ट का भी आपको ऊपर डेरिवेटिव मिल गया, तो आप कोरोलरी अप्लाई कर सकते हो। तो डायरेक्ट आप लिख सकते हो दोस्तों ये वन बाय टू जो है वो ऐसे ही रखो, डायरेक्ट आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, और यहाँ पे भी डायरेक्ट वन बाय टू ऐसे ही रखो, डायरेक्ट लिख सकते हो लॉग ऑफ डिनोमिनेटर। अब दोस्तों ये आपने लिखा वन बाय टू आप बाहर ले ले रहे हो, तो फाइनली आप इसे लिख सकते हो लॉग ऑफ, देखो ये h square plus a square बचा माइनस यहाँ पे log of h square plus b square बचा। इस तरह के सेम इसी तरह के क्वेश्चन में यहाँ पे वैल्यू डाल के अलग अलग पूछा जाता है, कभी ई रेस टू समथिंग कुछ डाल के पूछा जाएगा, इसलिए मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे ये वन बाय टू, ये लॉग का रूल अप्लाई कर दो, यहाँ पे जो भी लॉग का वैल्यू है यहाँ पे डिवाइड बाय लॉग का दूसरा जो भी वैल्यू है, डिवाइड क्यों लिया, क्योंकि बीच में माइनस है। अब दोस्तों ध्यान से अच्छे से आपको चीजों को समझना है। अब दोस्तों इसी का मतलब देखो, आपने ये जो सॉल्व किया है इसी को मैं ऐसा लिख सकता हूं, मैं इसी को ऐसा लिख सकता हूं जीरो टू इन्फिनिटी, क्योंकि मुझे जीरो टू इन्फिनिटी फॉर्म में कन्वर्ट करना है, e raise to minus s t, और दोस्तों उसके आगे मैं क्या लिख सकता हूँ, एफ ऑफ टी, और यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, डी टी। और दोस्तों इसी का आंसर क्या होता है, Laplace of f of t. और Laplace of f of t हमने ऊपर निकाला है दोस्तों, ये हमारा पूरा Laplace of f of t है। बस यहाँ पे अगर आप देखते हैं ये क्वेश्चन में कैसा उन्होंने घुमाया पता है, ये पूरा का पूरा लिखा है और यहाँ पे ई रेस टू नहीं दिया है तो उससे डरना नहीं है। अगर दिया नहीं है तो मतलब दिया होगा, पर वहां e raise to zero t होगा। अब e raise to zero t मतलब जीरो होता है, ई रेस टू जीरो मतलब यहाँ पे डायरेक्ट वन हो जाएगा। तो दोस्तों इसलिए यहाँ पे अगर उन्होंने ऐसा जीरो टू इन्फिनिटी दिया है और ई वाला टर्म गायब है तो आप डायरेक्ट ई वाला टर्म ले लो, और बस यहाँ पे अब एस इक्वल टू मुझे समझ में आ गया कि ई वाला टर्म गायब है तो एस इक्वल टू क्या आएगा, जीरो आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखो मैं इसको लिख रहा हूँ zero to infinity e raise to, यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो और टी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एफ ऑफ टी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा d t equal to one by two log, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे देखो जीरो पुट करूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, और जीरो पुट करूंगा तो बी स्क्वायर। फाइनली ये मिला। और दोस्तों ये zero to infinity e raise to zero t मतलब e raise to zero t मतलब कुछ नहीं, ई रेस टू जीरो मतलब वन होता है तो वो नहीं लिख रहा हूँ। और एफ ऑफ टी क्या है हमारा दोस्तों, एफ ऑफ टी इसके अंदर जो है वो है मतलब क्या है, cos a t minus cos b t divide by t, तो ये भी हो गया। और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी टी। तो फाइनली इसका आंसर मिल गया दोस्तों one upon two log a square upon b square. तो फाइनली हमें इसका भी आंसर मिल गया। तो इस तरह से भी वो क्वेश्चंस आपको पूछ सकते हैं, वो क्वेश्चंस भी आपको सॉल्व करने आना चाहिए। इसके पहले वाला क्वेश्चन भी ऐसा ही था, सेम क्वेश्चन था, कोई चेंजेस नहीं था दोस्तों। हाँ आप चाहिए तो यहाँ पे देखो एफ ऑफ टी का बस वैल्यू पुट कर लेना। एफ ऑफ टी का जो वैल्यू है दोस्तों ये है sine square t upon t, बस ये एक काम कर लेना। तो दोस्तों दोनों ही क्वेश्चन सॉल्व हो गए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, एक जोरदार क्वेश्चन और देखते हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन के बदले मैं आपको ये क्वेश्चन बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन जैसे ही मैं आपको बता दूंगा तो उसी टाइप का सेम क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन भी मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आ, ये ऑलरेडी जो अभी मैंने क्वेश्चन सॉल्व करा उसी की तरह है, पर बता दे रहा हूँ। देखो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस है। देखो जीरो टू इन्फिनिटी आपको दिख रहा है, ई रेस टू समथिंग आपको पता है कि लास्ट में आपको टू पुट करना है, और समथिंग यहाँ पे कुछ दिख रहा है, बस यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन फॉर्म में। तो अगर अभी भी अगर आप कोई अगर भूल गया होगा तो देखो पहले मैं Laplace of ये दोनों में से देखो ग्रेटर कौन सा है दोस्तों, साइन एंगल देखो एंगल थ्री टी है और टू टी है, तो मैं जो ग्रेटर है वो पहले लिखता हूँ एंड देन दोस्तों स्मॉलर लिखता हूँ। तो हमें पहले ये फाइंड आउट करना है और आपको पता होगा कि कभी भी अगर मल्टीप्लीकेशन फॉर्म में है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन तो अपन क्या करते हैं उसको एडिशन या सब्ट्रैक्शन फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो इसका फॉर्मूला है दोस्तों, फॉर्मूला आपको याद होगा। देखो इसका formula one upon two sine, ये दोनों एंगल का प्लस कर दो कितना हो गया फाइव टी। और दोस्तों अगर साइन कॉस आता है तो यहाँ पे क्या आएगा प्लस, वही अगर कॉस साइन आता तो बीच में माइनस आता, और यहाँ पे फिर से साइन आएगा और दोनों ही एंगल का माइनस कितना होगा दोस्तों टी। तो फाइनली मैंने इसे फॉर्मूले में कन्वर्ट कर दिया। लेक्चर नंबर फर्स्ट में सब चीजें बताया हूँ, तो अगर आप मेरा ये लेक्चर देख रहे हो मतलब आप लेक्चर नंबर फर्स्ट से आ रहे हो, तो मैं इसलिए फिर से यहाँ फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ। तो देखो ये वन बाय टू आया, then Laplace of sine five t plus sine t. अगर मैं इसके वैल्यूज को निकालूं तो फाइव टी का वैल्यू क्या होगा दोस्तों, ए, ए मतलब five, S square plus A square मतलब ट्वेंटी फाइव, ए मतलब one, S square plus one square मतलब वन। मैं डायरेक्ट फॉर्मूले में कन्वर्ट कर दिया, फॉर्मूला भी आपको अब याद हो गया होगा। अब दोस्तों ये होने के बाद अब आपको देखो नीचे दिखाई दे रहा है डिवीजन बाय टी, तो अब डिवीजन बाय टी अगर मैं करूं इसी सेम को, sine three t multiply by cos two t and division by मैं क्या कर रहा हूँ दोस्तों टी, तो फाइनली ये क्या हो जाएगा दोस्तों, डिवीजन बाय टी मतलब आपको क्या करना है इंटीग्रेशन लेना है। इंटीग्रेशन जब मैं ले रहा हूँ तो वन बाय टू कॉन्स्टेंट बाहर ले रहा हूँ। अब देखो ये five upon S square plus twenty five और यहाँ पे one upon S square plus one और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी एस। अब ध्यान से अच्छे से देखो, कैसा भी क्वेश्चन आए अगर आपको स्टेप्स पता है तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। अब यहाँ पे ये देखो वन बाय टू है, यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ पे अब इसका अगर मैं इंटीग्रेशन निकालने जाऊं तो एक प्रॉब्लम क्या है पता है, ऊपर एस नहीं है तो हमें कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना होगा, आपको मैंने थोड़ी देर पहले ही वो फॉर्मूला दिया, one upon x square plus a square d x equal to one upon a tan inverse x by a. अब दोस्तों यहाँ पे सेम फॉर्मूला अप्लाई होगा, तो ऊपर का फाइव है उसको तो वैसे ही रख रहा हूँ, देखो फॉर्मूला ऊपर का जो फाइव है उसको वैसे यहाँ पे रख दे रहा हूँ। अब इसके ऊपर फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एच स्क्वायर है और ये स्क्वायर फॉर्म में नहीं है, तो इसको स्क्वायर फॉर्म में करोगे तो क्या होगा फाइव का स्क्वायर। प्लीज फाइव समझना, उसको एस मत समझना। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों वन अपॉन ए, ए मतलब यहाँ पे ए का वैल्यू कितना है दोस्तों फाइव है, और tan inverse x by x कितना आएगा दोस्तों, एक्स मतलब यहाँ पे एस है और ए मतलब यहाँ पे क्या है दोस्तों फाइव है, प्लस यहाँ पे अगर हम आगे देखें तो सेम यहाँ पे भी यही आएगा, वन अपॉन ए, ए मतलब one, tan inverse x by a, x मतलब एस है और ए मतलब वन है। और दोस्तों यहाँ पे लिमिट जो है वो क्या आएगा, एस टू इन्फिनिटी। तो हमने ये भी लिख दिया, पूरा का पूरा फॉर्मूले में कन्वर्ट किया। क्यों किया? क्योंकि ऊपर एस नहीं था, अगर एस होता तो हम बैलेंसिंग वाले रूल से कर देते। अब ये वन बाय टू हुआ, देखो ये दोस्तों ये फाइव फाइव कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या हुआ, tan inverse s by five plus यहाँ पे टेन इनवर्स, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों एस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों इन्फिनिटी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एस। अगर आप देखोगे वन बाय टू, अब जस्ट मैं वैल्यू पुटअप कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पे इन्फिनिटी पुट करता हूँ तो इन्फिनिटी बाय फाइव मतलब इन्फिनिटी, और टेन इनवर्स इन्फिनिटी का आंसर क्या होता है दोस्तों पाई बाय टू प्लस यहाँ पे भी अगर मैं इन्फिनिटी पुट करूंगा तो इसका भी आंसर क्या आएगा दोस्तों पाई बाय टू। अब माइनस लेंगे, अब यहाँ पे अगर मैं एस पुट करता हूँ एस की जगह पे तो क्या हो जाएगा ये tan inverse s by five, और यहाँ पे अगर मैं पुट करता हूँ, देखो ये माइनस है, इसकी वजह से ऐसा होता है। देखो ये वाले पार्ट को देखो आपने एक बार पूरे पे इन्फिनिटी पुट किया, फिर बीच का माइनस, फिर चलो मैं स्टेप पूरा ही सॉल्व कर दे रहा हूँ, फिर ये वाला पार्ट पुट करते टाइम आपको ब्रैकेट में रखना है अगर यहाँ माइनस है तो। अब देखो यहाँ पे भी पुट कर रहा हूँ तो ये टेन इनवर्स एस है और ये, अब आप क्या करोगे दोस्तों, ब्रैकेट ऑन ओपन करोगे तो यहाँ पे वन बाय टू, ये देखो ये pi by two plus pi by two minus tan inverse s by five और प्लस प्लस का यहाँ माइनस हो जाएगा टेन इनवर्स एस। बहुत सारे लोग ये वाला स्टेप डायरेक्ट लिख सकते हैं। अगर मैं देखूं तो ये जो मेरे को आंसर मिला है दोस्तों, वो किसका आंसर मिला है, zero to infinity e raise to minus s t f of t और डी टी। और फाइनली मैं इसे, इसे ही मैं क्या बोल सकता हूँ, zero to infinity e raise to minus s t और एफ ऑफ टी का वैल्यू क्या है दोस्तों, जो लैप्लास के अंदर जो वैल्यू लिखा है वही मेरा एफ ऑफ टी का वैल्यू है, तो ये पूरा का पूरा वैल्यू है। तो यहाँ पे sine three t, sine three t cos two t upon t. आप चाहिए तो ये वाले पार्ट को जैसे क्वेश्चन में लिखा है वैसा आप लिख सकते हो। तो फाइनली ये वाला पार्ट हमने इसकी जगह पे ये लिख दिया और लैप्लास ऑफ ये वाले पार्ट का आंसर जो भी है मेरा वन बाय टू, ये दोनों को अगर आपको सॉल्व करना है टू वन टाइम हो गया और यहाँ पे क्या हो गया टू पाई, ऊपर का पाई पाई प्लस हो गया टू पाई, और फाइनली ये पाई पाई कैंसिल हो गया, टू टू कैंसिल हो गया। तो फाइनली ये पूरे का आंसर डायरेक्ट मैं पाई लिख दे रहा हूँ, आप प्लस कर लेना। Then minus tan inverse s by five minus tan inverse s.
अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों रूल वाइज हमें हमारे क्वेश्चन में क्या चाहिए वो चेक करो। हमारे क्वेश्चन में हमें क्या चाहिए दोस्तों, यहाँ पे टू है, तो रूल वाइज हमें यहाँ पे टू पुट करना है। मैंने बोला है कि जहाँ पे भी अगर आपको जीरो टू इंफिनिटी दिखाई दे सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करना है। स्टार्टिंग के एक्सरसाइज में ही मैंने आपको बता दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आप पुट एस इक्वल टू क्या करोगे, टू। अब देखो यही क्वेश्चन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, e raise to two t. यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब देखो मैं इसे जैसे क्वेश्चन फॉर्म में वैसे लिख दे रहा हूँ। क्वेश्चन में कॉस पहले था देन साइन था, वो तो मैं अपने अकॉर्डिंग लिया था तो हमने क्वेश्चन की तरह लिख दे रहे हैं। और यहाँ पे dt, अगर आप किसी ने ऐसा सेम रखा तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ये वन बाय टू, ये क्या हो गया पाई, और ये क्या हो गया दोस्तों टेन इनवर्स एस की जगह पे क्या आ जाएगा टू, तो यहाँ पे क्या होगा टू बाय फाइव। और, और यूनिवर्सिटी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं कि जहाँ पे एस और फाइव में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे अगर किसी ने यहाँ पे गलती से एस दिखाई, फाइव फाइव कैंसिल कर दिया फाइव समझ के, तो ऐसे गलतियाँ वो चाहते हैं कि ऐसा गलती कोई करे। अब दोस्तों अगर हम देखें तो ये वन बाय टू और ये पाई, और अगर मैं इसे ब्रैकेट फॉर्म में लिखूँ तो ये क्या हो जाएगा tan inverse two by five plus tan inverse two. अब मैं देखो इसे ब्रैकेट फॉर्म में ही रखा हूँ और फाइनली मैं यहाँ पे एक फॉर्मूला अप्लाई कर सकता हूँ। यहाँ पे फॉर्मूला मैं अप्लाई कर सकता हूँ कौन सा, देखो ये वन बाय टू ऐसे ही है, ये पाई भी ऐसे ही है, ये टेन इनवर्स वन टाइम लिखूँगा और टेन इनवर्स का जो फॉर्मूला है दोस्तों क्या आएगा, ए प्लस बी, मतलब ऊपर वाला जो पार्ट है वो प्लस में, और यहाँ प्लस है इसलिए प्लस लिया, और नीचे वाला क्या आएगा one minus a into b, मतलब जो भी है वो ए इंटू बी फॉर्म में। अब यहाँ पे हमने इसमें फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। देखो ये दोनों टेन इनवर्स में तो formula tan inverse a plus b, अगर यहाँ माइनस होता तो हम माइनस ए माइनस बी लेते और नीचे प्लस लेते, यहाँ प्लस लिया क्योंकि प्लस है और one minus a into b. तो मैं जानबूझ के फॉर्मूला नहीं दिया क्योंकि कुछ फॉर्मूले जो है वो आपको डायरेक्ट लास्ट में यहाँ पे याद में करवा दे रहा हूँ। अगर आप इसे सॉल्व करते हो कैल्सी से फटाक से आप सॉल्व करते हो तो देखो यहाँ पे टू है, यहाँ प्लस टू अपॉन फाइव है, इसको अगर मैं सॉल्व करता हूँ, सॉरी ये फाइव किसके नीचे है, इसके नीचे है। अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ तो ये टू फाइव टू ज़ा टेन अपॉन फाइव, तो फाइनली ट्वेल्व अपॉन फाइव। तो यहाँ पे कितना है ट्वेल्व अपॉन फाइव आया, तो मतलब ऊपर का आंसर ट्वेल्व अपॉन फाइव आया। तो मतलब देखो मैं यहीं पे सॉल्व कर रहा हूँ, tan inverse twelve upon five आ गया। नीचे देखते हैं क्या आता है, वन माइनस टू टू सा क्या हो जाएगा दोस्तों, टू टू सा फोर अपॉन फाइव, तो फाइनली फाइव वन सा फाइव माइनस फोर अपॉन फाइव, तो वन बाय फाइव। तो यहाँ पे आंसर क्या है दोस्तों वन बाय फाइव। अब ये फाइव फाइव कैंसिल हो गया, तो फाइनली वन बाय टू, ये पाई यहाँ पे डायरेक्ट हम लिख सकते हैं टेन इनवर्स ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व बाय वन मतलब ट्वेल्व। तो ये पूरे को मैंने सॉल्व करके डायरेक्ट आंसर लिखा।
और यही है दोस्तों अपना फाइनल आंसर। और यहाँ पे जो मैंने फॉर्मूला यूज किया वो फॉर्मूला चाहिए तो मैं आपको लिख के दे दे रहा हूँ कि आपको तकलीफ ना हो। देखो tan inverse A plus tan inverse B equal to tan inverse, मैंने कौन सा किया ए प्लस बी। देखो कुछ कोई भी चीज अगर मैं नहीं देता हूँ तो मुझे तकलीफ होने लगता है, इसलिए देखो मैं लिख दिया। फाइनली यहाँ पे इतना एक्सप्लेन करने के बाद भी फॉर्मूला लिख के दे दिया, तो वो फाइनली ये फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, आपने यहाँ तक आंसर ला दिया। अब देखो ये वाला question same to same question है, बस एक क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करने के लिए दे रहा हूँ और लगभग हर एक क्वेश्चन मैंने सॉल्व कर दिया, इसलिए मेरा लेक्चर थोड़ा सा आपको बड़ा दिखेगा। और मैं चाहता हूं कि अगर इस तरह से आप हर एक क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो ही आप अपने यूनिवर्सिटी एग्जाम में कुछ अच्छा कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप बस मेरा लेक्चर देख के मैं लेक्चर बना रहा हूं, मैं लेक्चर हमेशा कभी लेक्चर बनाने की तरह नहीं बनाता कि मेरा लेक्चर देखने के बाद सच में अगर आप एग्जाम में जाते हो तो आपको बेनिफिट हो। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे सब कुछ सेम है। देखो ये साइन एच टी क्या होता है आपको पता है, ई रेस टू समथिंग, मैंने इसका फॉर्मूला आपको दिया है, उसमें पहले आप उसको कन्वर्ट कर दो, अगर आप स्टार्टिंग से आ रहे हो तो आपको पता है। फिर ये साइन टी से उसको मल्टीप्लाई करके ये पूरा का पूरा पार्ट आप सॉल्व करो। देन इसके बाद पूरा का पूरा पार्ट जैसे ही सॉल्व हो जाएगा, सॉल्व होने के बाद दोस्तों फिर वही एस के बदले आप क्या करोगे, रूट टू पुट करोगे। रूट टू पुट करने के बाद जैसे ही आप रूट टू पुट करोगे तो वहां पे कुछ आपको tan इनवर्स का समथिंग फॉर्मूला, जैसे अभी मैंने बताया tan inverse A plus B वाला ही फॉर्मूला वहां पे दिखाई देगा। तो फाइनली आप उसे फॉर्मूले में कन्वर्ट करके आपका आंसर पाई बाय एट आ जाएगा। अगर नहीं सॉल्व कर पाया तो बोलना, तो जब रिवीजन लेक्चर लूंगा तो करा दूंगा, पर लगभग एक ही क्वेश्चन मैं आपको देख रहा हूँ दे रहा हूँ। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आप नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों, नेक्स्ट लेक्चर मेरा कंबाइंड लेक्चर होगा जिसके अंदर हम डेरिवेटिव और इंटीग्रल दोनों ही ले लेंगे, Laplace of derivative and integral दोनों ही हम सॉल्व कर देंगे एक ही लेक्चर में। तो नेक्स्ट लेक्चर मेरा फाइनल लेक्चर होगा इस टॉपिक पे। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।